दोस्तों, अगर आपको आय praman patra यानी कि Income Certificate अप्लाई करना है तो इसके लिए आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है। घर बैठे ही आप लोग मात्र पंद्रह रुपए में एक न्यू Income Certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के मात्र पाँच दिनों के अंदर ही आपका ये जो certificate है वह बनकर तैयार हो जाता है और ऑनलाइन ही आप लोग अपने certificate को डाउनलोड करके कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। अच्छी बात यह है आपको इसमें किसी भी मोहर या फिर सिग्नेचर की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि इस पर पहले से ही लिखा हुआ होता है कि इस certificate पर आपको किसी भी मोहर या सिग्नेचर की आवश्यकता नहीं है। ये certificate आपका डिजिटली साइंड किया हुआ रहता है। तो कैसे आपको Income Certificate घर बैठे अप्लाई करना है, चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको गूगल में आना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है ई डिस्ट्रिक्ट और अपनी स्टेट का नाम टाइप करना है। आपकी स्टेट का जो लिंक है वह पहले नंबर पर ही आ जाएगा, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। Then click करने के बाद में आप लोग अपनी स्टेट की ऑफिशियल पोर्टल पर आ जाएंगे। जैसे कि हम यहाँ पर यूपी का Income Certificate अप्लाई करने वाले हैं, इसलिए हम यूपी ई डिस्ट्रिक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो आप लोगों को छोटा सा एक रजिस्ट्रेशन करना है, देन इसके बाद में आपको लॉगिन करके Income Certificate के लिए अप्लाई करना है। ऊपर के साइड में आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा लॉगिन, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिटीजन लॉगिन ई साथी, इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और अब आप लोग इस वाले पोर्टल पर आ जाएंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण, इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ से सबसे पहले आप लोगों को बिल्कुल फ्री में इसका यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। यहाँ पर आपको लॉगिन आईडी टाइप करना है, जिसमें कि आपको अपने नेम एंड कुछ लेटर्स को मिक्स करके एंटर करना है और उपलब्धता की जांच करे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर ये लॉगिन आईडी अवेलेबल होगी तो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसके बाद में यहाँ पर आवेदक के नेम को एंटर करना है, आप जिसके भी नाम से certificate अप्लाई करना चाहते हैं। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप लोगों को इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आप लोगों को लिंक सेलेक्ट कर लेना है। आपका जो कंप्लीट एड्रेस है उसे यहाँ पर फिल करेंगे। आपके एरिया का जो पिन कोड है वो यहाँ पर फिल करेंगे। यहाँ से आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, ईमेल आईडी अगर है तो ईमेल आईडी भी फिल करेंगे, कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी फिल करके सबमिट करेंगे तो इसका जो पासवर्ड है वह आपके मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद में आपको इसके होम पेज पर आ जाना है और यहाँ पर login ID, password, captcha code को डाल करके सबमिट करेंगे और आपके सामने न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोगों को न्यू पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है और दोबारा से आपको यहाँ पर यूजर आईडी और न्यू पासवर्ड, कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद में आप लोग इस पोर्टल में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ पर इसकी जो भी सर्विसेज हैं उन सर्विसेज के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि हमें यहाँ पर एक Income Certificate के लिए अप्लाई करना है तो यहीं पर आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा aay praman patra। आप लोगों को इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है।
और अब यहाँ पर Income Certificate को अप्लाई करने के लिए आधार ई के वाई सी करना जरूरी है। तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर करना है। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे। एक बॉक्स दिखाई दे रहा, इस पर आपको टिक लगाना है और यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और इसके बाद में आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके सामने एक न्यू Income Certificate अप्लाई करने का पूरा आवेदन पत्र आ जाएगा। अब इस फॉर्म को आप लोगों को अच्छी तरह से फिल करना है। आपका जो भी नेम है वह ऑटोमेटिक ही आधार कार्ड से ही ले लिया जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को पिता या फिर पति को सिलेक्ट करना है, जिसे भी सिलेक्ट करेंगे उसी की इन्फॉर्मेशन फिल करना है। हमने यहाँ पर पिता सिलेक्ट कर लिया तो यहाँ पर अपने पिताजी का नाम एंटर करना है। इसके बाद में माता जी का नाम एंटर करेंगे और यहाँ पर आप लोगों को कंप्लीट एड्रेस को फिल करना है, जो भी आपका वर्तमान पता है, जिसमें कि सबसे पहले मकान नंबर फिल करेंगे। इसके बाद में पोस्ट या फिर मोहल्ला का नाम, जनपद आपका पहले से ही सिलेक्ट रहेगा जो भी आपने रजिस्ट्रेशन करते समय दिया था। तहसील आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ से आप लोगों को अपनी ग्राम का नाम सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को अपने टेन डिजिट के मोबाइल नंबर को एंटर करना है। अगर आपका स्थायी पता और वर्तमान पता दोनों सेम है तो आपको इस वाले बॉक्स पर टिक लगाना है, तो सेम एड्रेस ही यहाँ पर आ जाएगा। अब आप लोगों को यहाँ पर अपने व्यवसाय के बारे में बताना है कि आप क्या काम करते हैं, तो इस वाले ऑप्शन में आप लोग फिल कर सकते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर दिया हुआ है, कोई व्यक्ति सिलाई करता है, कढ़ाई या फिर मजदूरी, तो जो भी काम आप करते हो आप लोगों को यहाँ पर उसी प्रकार से टाइप कर देना है। अगर अन्य काम भी करते हैं तो कोमा लगा करके आप लोगों को और भी काम को यहाँ पर ऐड कर देना है। अब यहाँ पर आप लोगों को अपने परिवार के विवरण को फिल करना है। सबसे पहले आपको ये बताना है कि आपके परिवार में कितने सदस्य हैं, इस वाले कॉलम में आप लोगों को फिल कर देना है। और इसके बाद में जितने भी सदस्य यहाँ पर फिल करेंगे तो उसी तरह से नीचे की साइड में कॉलम आ जाएंगे। इन कॉलम को आप लोगों को अच्छी तरह से एक एक करके फिल करना है, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पर परिवार के सदस्य का नाम एंटर करना है और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को उसके व्यवसाय को एंटर करना है और यहाँ पर कितनी इनकम हो रही है उस व्यवसाय से वो आप लोगों को फिल कर देना है। और इसी तरह से जितने भी आपके परिवार में सदस्य हैं सभी की इन्फॉर्मेशन बारी-बारी से आपको ऐड कर देना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कम से कम एक श्रेणी का विवरण देना अनिवार्य है। तो यहाँ पर जहाँ जहाँ से भी आप लोगों की इनकम हो रही है तो वो इनकम आप लोगों को यहाँ पर फिल कर देना है। और यहाँ पर आपके परिवार की कुल वार्षिक आय कितनी है वह ऑटोमेटिक ही कैलकुलेट होकर आ जाएगी। यहाँ पर पूछा जा रहा क्या इससे पहले पूर्व प्रमाण पत्र जारी हुआ, इससे पहले भी अगर आप लोगों को प्रमाण पत्र बन चुका है तो यस करेंगे, नहीं तो नहीं वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट रहने देना है। आवेदन शुल्क का भुगतान कर दिया है या फिर नहीं किया, हमने अभी नहीं किया इसलिए हम नहीं वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे।
इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने राशन कार्ड नंबर या फिर परिवार आईडी को एंटर करना है। अगर राशन कार्ड नंबर नहीं है तो आप लोगों को इसे ऐसे ही छोड़ देना है। aay praman patra बनवाने का कारण क्या है तो वो आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर छात्रवृत्ति के लिए आप बनवा रहे हैं या फिर अन्य किसी कारण के लिए या फिर शिक्षण संस्थान में प्रवेश के लिए। हमने यहाँ पर छात्रवृत्ति हेतु सिलेक्ट कर लिया। देन इसके बाद में यहाँ पर कुछ अपने डॉक्यूमेंट्स को भी अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट कौन-कौन से अपलोड करने हैं तो उनकी लिस्ट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर पासपोर्ट साइज के एक फ़ोटो को अपलोड करना है। इसके बाद में स्वप्रमाणित घोषणा पत्र को अपलोड करना है, जिसका फोटो आप अभी डिस्प्ले पर देख सकते हो, कुछ इस तरह से दिखता है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप लोगों को इसका प्रिंट आउट निकलवा करके फिल करके इस पोर्टल पर अपलोड करना है। इसके बाद में राशन कार्ड अगर आपके पास में है तो राशन कार्ड की छाया प्रति अपलोड करनी है। वेतन पर्ची अगर है तो अपलोड करेंगे, नहीं तो इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और अन्य वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार कार्ड को अपलोड करना है। यहाँ पर आप लोगों को टाइप कर देना है आधार कार्ड और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपलोड कर देना है। चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपकी जो इमेज है जो अपलोड करेंगे उसका मैक्सिमम साइज 100 के बी रहना चाहिए। जो फोटो आप अपलोड करेंगे उसका मैक्सिमम साइज 50 के बी रहना चाहिए। और सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा दर्ज करें, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा जिसमें कि आपने जितनी भी इन्फॉर्मेशन को फिल किया था सारी कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों की कुछ इस तरह से आ जाएगी। नीचे की साइड में आप लोगों को आ जाना है। यहाँ पर आप लोगों ने जो भी दस्तावेज वगैरह अपलोड किए हैं तो वो दस्तावेज आ जाएंगे और इसी के साथ में यहाँ पर प्रोसीड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और अब आप लोग रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर, जिसमें कि यहाँ पर आप लोगों को प्रोसीड विद पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा जिसमें कि ऑनलाइन ही आपको पंद्रह रुपए की पेमेंट कंप्लीट करनी है। जब तक आप पेमेंट कंप्लीट नहीं करेंगे आपका जो certificate है वह जनरेट नहीं होगा। तो यहाँ पर आप लोग net banking, debit card, QR और यूपीआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। हम यहाँ पर क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट करेंगे। क्यूआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में सिलेक्ट your QR वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके डिस्प्ले पर एक क्यूआर कोड आ जाएगा। अब इस क्यूआर कोड को आपको किसी भी पेमेंट एप्लीकेशन के माध्यम से स्कैन करना है और ऑनलाइन ही पंद्रह रुपए की फीस का पेमेंट कर लेना है। और पेमेंट कंप्लीट करने के बाद में दोबारा से आपको इसी वाले पेज पर आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है आवेदन की सूची, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सर्विस नेम लिख के आ जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर हमने Income Certificate के लिए अप्लाई किया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो लिख के आ चुका है applied and forwarded to concern officer, यानी कि हमने अप्लाई कर दिया है और हमारा जो certificate है वह कंसर्न ऑफिसर के पास में फॉरवर्ड कर दिया है। जैसे ही वहाँ से वेरीफाई होगा इसके बाद में इसी पोर्टल से आप लोग अपने Income Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर certificate को डाउनलोड करने का भी प्रोसेस बता देता हूँ।
तो certificate को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, निस्तारित आवेदन। आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोग कास्ट certificate को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर इनकम या डोमिसाइल, तो हम यहाँ पर Income Certificate को डाउनलोड करेंगे, इसलिए हमने इनकम वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पर अभी तक हमने तीन Income Certificate अप्लाई किए हैं और तीनों ही हमारे बन चुके हैं। जितने भी आपके Income Certificate बन के तैयार हो जाएंगे तो आपको यहीं पर देखने को मिल जाएंगे। तो मैं यहाँ पर एक Income Certificate को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। जो भी एप्लीकेशन नंबर है इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपका जो certificate है वह कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा certificate डाउनलोड हो चुका है और नीचे की साइड में लिखा हुआ है यह praman patra इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी सिस्टम द्वारा तैयार किया गया है तथा डिजिटल सिग्नेचर से हस्ताक्षरित है। तो इस पर आप लोगों को किसी भी मोहर या फिर सिग्नेचर की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है। इसका प्रिंट आउट निकलवाने के लिए डायरेक्ट आपको प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से इसका प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा और यहीं से आप लोग इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। आप चाहें तो इसे अपने लैपटॉप या फिर मोबाइल में पीडीएफ फॉर्मेट में भी सेव करके रख सकते हैं। यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेव एज पीडीएफ, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपकी जो Income Certificate का पीडीएफ है वह आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। किसी भी शॉप पर जा करके आप लोग इसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। सो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से घर बैठे ही एक न्यू Income Certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं।